आज का पंचांग आज का दिशाशूल पश्यम की तरफ रहेगा तो फिलाल पश्यम दिशा की ओर यात्र टाल दें आज विशिस क्या है आज विशिस है कृष्ण पिंडगल संकस्टी चतुर्थी तो चलिए आब आपको बताते हैं आज के महाउपाय के बारे में तो आज का महाउपाय है आज के दिन गनिश चालीसा का पाठ करें सो भागे में व्रद्धी होगी तो चलिए फ्रेंट्स अब बात करते हैं राशी फल की राशी फल में सबसे पहली राशी है मेश या नियरेस मेश राशी वालो कारक्षेतर में पुराने अनुभवों का आज भरपूर फाइदा मिलेगा काफी धनलाब कमा सकते हैं मेडिकल अक्षेतर से जोड़े स्टुरेंट्स को कोई बड़ी जॉब प्रस्ताव आ सकता है प्रिम विवाह में आ रहीं बाधाएं दूर होंगी सेहत अच्छी रहेगी वरिश राशी वालो ऑफिस में आज उच अधिकारी आपकी काम की प्रशन सा करेंगे सहकर्मियों के अच्छे विवाहर से मन प्रसन रहेगा कलाक्षे तरस जोड़े जातकों को बेहतरीन अवसर मिल सकते हैं जीवन साथी की अचानक तबियत खराब हो सकती है ध्यान रखें मिर्थुन राशी वालो आज बौस की नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है सहकर्मियों की लापरवाही के कारण आर्थिक नुकसान होने की संभावना है विद्यार्थियों को पड़ाई को लेकर कुछ समस्यां आ सकती है शाम को मित्रों के साथ बाहर जाने का प्रोग्राम बनेगा करक राशी वालो नया मकान खरीदने की सोच सकते हैं सिंग राशी वालो आज कोई भी जोकिम भरा काम करने से बचें कन्या राशी वालो दिन की शुरुआत बहुत ही अच्छी रहेगी किसी करीबी रिष्टेदार से कोई खुश खबरी सुनने को मिलेगी कपड़ों का व्यापार कर रहे जातकों को काफी धनलाब होगा विद्यार्थियों को शिक्षा में उचित परिणा मिलेगा तुला राशी वालो अपने खर्चों पर थोड़ा नियंतरन रखें आर्थिक थिति बिगड सकती है मार्केटिंग ख्षेतर से जुड़े लोग अच्छे अवसरों को अपने हाथ से न जाने दें जीवन साथी के साथ किसी बात पर कहा सुनी हो सकती है व्रश्शिक राशी वालो पुरानी गलतियों से कुछ नया सीखेंगे नौकरी पेशा लोगों को कोई नया टार्गेट मिल सकता है परेवार में सुखद माहो रहेगा भाईयों के साथ संबंध मजबूत होंगे धनूर आशी वालों काम से जोड़ी जरूरी दस्तावेज संभाल कर रखें आज आप तनाव मुक्त महसूस करेंगे काम को लेकर किसी पर भी भरोसा ना करें वैवाहिक जीवन में मन मुटाव के थिती रहेगे मकर आशी वालों कोई नया काम शुरू करने के लिए अभी समय उचित नहीं है युवा वर्ग को करियर के मामले में नए ओफर मिलेंगे सरकारी सेवा कर रहे लोगों को उचिपद मिल सकता है संतान के नकारत्म का रवय को देख कर मन थोड़ा दुखी रहेगा कुम्ब राशी वालों कानूनी मामलों में सफलता मिलेगी मार्केटिंग संबंधी कारियों में आपको काफी लाभव होगा, दूसरों के मामलों में हस्तक शेप ना करें तो बेहितर होगा, परिवार के साथ शाम को बाहर डिनर करने का प्रोग्राम बना सकते हैं इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में शरूर बताएं धन्यवाद